करनाटक के उडूपी में शुरू हुए हिजाब तराजा को लेकर वहां के MLA का बयान भी सामने आया है उन्होंने क्या कुछ कहा ये भी हम आपको बताएंगे रगुपती भट का इस मामले में बयान सामने आया है आपको बतादें के रगुपती भट के मताबिक कॉलेज में हिजाब के लिए एहतजाज करने वाली तलबात का तालूप PFI से उन्होंने बताया है तलबा तन्जीम CFI यानि Campus Front of India से है रगुपती भट के मताबिक एहतजाजी तालबात मासूम है लेकिन PFI के कंट्रोल में है और उन्हें नामालूम मुकाम पर ट्रेनिंग दी गई है रगुपती भट विमेंस गौवर्मेंट P.U. College के College Development Committee के साधर भी है उन्होंने क्या कुछ कहा आईये सुनते हैं P.U. College के लिए हैं सेवादे सिक्टा टीजाए इजा हैंनलों के रगुपती भी हैंस्टी आपनले इन्होंन अविए मुपती हैं आप बेंदे क्या साभुपती पीजाएट प्रिच्टी भी हैतना आपको हैंनों के रहाओंगी एल्या नहीं हैं स्क्टी जाराते लिएट से and also about their tweets 12 girls have been undergone a special training in a hidden place that is a result of this then out of that 6 came back because their parents are good they don't allow them so out of that we got information so I have written it to all Home Minister Karnataka so he will investigate it so that girls also if you see I told even after their contact they have opened the twitter account in the october end and november if you see their updated accounts these are my students all your campus friends what agendas have been forwarded